Hello everyone, welcome to Dhanuka Agri Academy. So today we are going to discuss about insects and pest of maize. Maize जो है वो थर्ड नंबर पे हमारा important crop है फील्ड क्रॉप्स में। तो आज हम इस वीडियो में इंसेक्ट और पेस्ट के बारे में पढ़ेंगे जितने भी मेज में अटैक करते हैं। सबसे पहले हम मेजर पेस्ट देखेंगे। मेजर पेस्ट को थोड़ा डिटेल में पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है। तो फर्स्ट हमारा मेजर पेस्ट है मेज शूट बोरर। अब ये जो मेज शूट बोरर होता है इसको हम stem borer भी बोलते हैं। इसका साइंटिफिक नेम है चीलो पर्टेलस, फैमिली है पायरलिडी और इसका ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। जितने भी बोरर्स हैं हम पहले के वीडियोस में भी डिस्कस कर चुके हैं, उनका ऑर्डर क्या होता है, लेपिडोप्टेरा। अब उनका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं, मींस वर्ल्ड में ये कहाँ कहाँ कौन कौन से कंट्रीज में ज़्यादा पाए जाते हैं, ज़्यादा अटैक करते हैं। तो ये इनका डिस्ट्रीब्यूशन है India, Pakistan, Sri Lanka, Indonesia, Iraq, Japan और बहुत सारी कंट्रीज हैं, आप स्लाइड में देख सकते हैं। होस्ट रेंज मीन्स और कौन कौन से क्रॉप्स पे ये अटैक करते हैं। तो ज्वार मीन्स सोरघम, बाजरा pearl millet, sugar cane, rice, ये सभी होस्ट हैं इनके अटैक करने के लिए। अब इनके डैमेज सिम्टम्स देखते हैं। तो ये जो है ये इंसेक्ट हमेशा इनका जो मतलब लार्वा होता है वो सोइंग के एक महीने बाद से अटैक करना चालू करता है और जब उनके कॉब निकलने चालू होते हैं, इमर्ज होने चालू होते हैं, तब तक ये अटैक कर सकता है, अटैक करते रहता है। इसमें मेजर सिम्टम जो होता है वो होता है डेड हार्ट सिम्टम, मीन्स जो उसका सेंट्रल शूट होता है, जो उसका बीच का स्टेम का हिस्सा होता है, उसमें सबसे ज्यादा डैमेज होता है क्योंकि ये क्या करता है, इस पे छेद कर देता है, होल्स जो है वो बोर कर देता है और इसलिए इस पे क्या होता है, शॉर्ट होल सिम्टम भी दिखते हैं। जितने भी यंग लार्वाज होते हैं वो क्या करते हैं, न्यूली फॉर्म लीव्स को खा जाते हैं, फीड करते हैं और किस उस पैटर्न से फीड करते हैं, शॉर्ट होल मतलब छोटे छोटे छेद बना के, तो उसको हम पिन होल सिम्टम भी बोलते हैं। जितने भी हाईलाइटेड सिम्टम्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जितने भी caterpillars हैं वो बीच में जो टनल बनाते हैं बोर करके छेद करके वहां पे ही रहने लग जाते हैं। अब देखते हैं इन्हें मैनेज कैसे कर सकते हैं हम। तो मैनेजमेंट के लिए हम रेजिस्टेंट कल्टीवर्स लगा सकते हैं, जैसे कि हिम 129, गंगा 457 एंड 9, गंगा सफेद 2, डेक्कन 101 एंड 103 और भी बहुत सारे कल्टीवर्स हैं जो हमें काम आएंगे। और दूसरा हम क्या कर सकते हैं, इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं, किससे, लबलब से या फिर काउपी से 4:1 के रेशियो पे। इससे क्या होगा, stem borer जो है उसका डैमेज मिनिमाइज हो जाएगा।
हम लाइट ट्रैप भी लगा सकते हैं ताकि जितने भी उसके एडल्ट मोथ होंगे उनको हम कैप्चर कर लें और बाद में किल कर लें। और हमें ये ध्यान रखना पड़ता है कि जितने भी स्टबल्स हैं, वीड्स हैं और अल्टरनेट होस्ट हैं उनको हम डिस्ट्रॉय करें, क्योंकि जितने भी लार्वा होते हैं ये स्टबल्स वगैरह में भी हाइबरनेट कर सकते हैं। केमिकल वे में देखेंगे तो हम एप्लीकेशन कर सकते हैं फोरेट 10 ग्राम at the rate 20 kg per hectare का और कार्बोफ्यूरन का। और हम इसके लिए पैरासाइट भी यूज कर सकते हैं, कोटेशिया, ये एक तरीके का वास्प है जो कि इसके लिए पैरासाइट का काम करता है। तो ये सारे तरीके थे इसे मैनेज करने के। अब हम नेक्स्ट पेस्ट की तरफ जाते हैं जो कि है हमारा मेजर पेस्ट सेकंड नंबर का मेज shoot fly. इसका साइंटिफिक नेम है एंथेरिगोना ओरिएंटेलिस। इसकी फैमिली है मस्कीडी और ऑर्डर है डिप्टेरा। इसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र एंड कर्नाटका। होस्ट में ये मेज तो है ही, फिर साथ में सोरघम, रागी और बाजरा में भी अटैक करता है। और इसका जो एडल्ट है वो स्मॉल ग्रे कलर का फ्लाई होता है। अब डैमेजिंग सिम्टम देखते हैं तो इनके लार्वा जो होते हैं, फ्लाई के लार्वा क्या कहलाते हैं, मैगट्स कहलाते हैं। तो जो मैगट्स होते हैं वो क्या करते हैं, यंग ग्रोइंग शूट्स, मीन्स जो छोटे छोटे जो शूट्स उगते रहते हैं उसमें क्या करते हैं, डेड हार्ट बना देते हैं, मतलब वही छेद कर देते हैं, बोर कर देते हैं और डेड हार्ट का फॉर्मेशन करते हैं। मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं इनका, हम रेजिस्टेंट कल्टीवार्स लगा के, जैसे कि DMR5, NCD, VC80। ये ध्यान रखेगा सारे सारे इंसेक्ट और पेस्ट का हमें रेजिस्टेंट कल्टीवार याद रखना है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर हम क्या कर सकते हैं, केमिकल एप्लीकेशन में फरो में हम फोरेट को अप्लाई कर सकते हैं 10 gram at the rate 10 kg per hectare से, या फिर लिंडेन का भी यूज कर सकते हैं। अब हमारा थर्ड नंबर का मेजर पेस्ट है पिंक स्टेम बोरर। इसका साइंटिफिक नेम है सिसेमिया इन्फेरेंस, फैमिली है नॉक्टुडी और ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। अब इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं। ये India, Pakistan, Malaysia, means mostly ये एशिया वाले जो कॉन्टिनेंट है वहां पे पाया जाता है। साथ में हमें ये जापान, कोरिया में भी दिखता है। होस्ट रेंज देखते हैं तो sorghum, maize, rice, wheat, sugar cane, bajra, ragi, guinea grass etcetera. उसके बाद अब हम इसके बायोनोमिक्स देखते हैं। बायोनोमिक्स मीन्स वो कैसा दिखता है, उसका लाइफ साइकिल कैसा होता है। तो फर्स्टली जो इसका एडल्ट मोड होता है वो स्ट्रॉ कलर होता है, मीन्स हल्का सा येलोइश टाइप का होता है और इसके पास व्हाइट कलर के विंग्स होते हैं। लार्वा जो होता है वो पिंक कलर का होता है और डार्क ब्लैकिश टाइप का इसका हेड होता है, जो लार्वा का हेड ब्लैकिश टाइप का होता है। इसकी जो लाइफ साइकिल है वो लगभग 45 से 75 दिन, मीन्स 45 टू 75 डेज में कंप्लीट होती है और एक साल में ये 4 टू 6 जनरेशंस दिखाता है।
सबसे पहले ये देखिए, जो एडल्ट है वो एग देता है, फिर लगभग 6 to 10 days के बाद ये जो एग होता है वो लार्वा में चेंज होता है। इस पे 5 लार्वल स्टेजेस देखने को मिलती है। Then लगभग 28 to 56 days के बाद ये प्यूपा में बदल देता है। फिर प्यूपा जो होता है वो लगभग 10 से 11 दिन के बाद एडल्ट बन जाता है। तो ये रहा हमारा life cycle pink stem borer का। Then इनके डैमेजिंग सिम्टम देखते हैं, तो इस पे भी हमें डेड हार्ट सिम्टम देखने को मिलता है। आपने ये नोटिस किया होगा कि जितने भी बोरर्स होते हैं वो हमेशा मोस्टली डेड हार्ट सिम्टम ही शो करते हैं। अब मैनेजमेंट देखिए, इस पर रेजिस्टेंट कल्टीवार है डेकन 101 एंड 103 और हम स्प्रे कर सकते हैं एंडोसल्फान का 35 EC at the rate 1 litre per hectare के उससे, और हर 20 दिन में हमें ये करना पड़ता है इसके मैनेजमेंट के लिए। नेक्स्ट है फोर्थ नंबर का मेजर पेस्ट कॉर्न वॉर्म या फिर ईयर वॉर्म। इसका साइंटिफिक नेम है हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, इसकी फैमिली है नॉक्टुडी और ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। इस पे जो बायोनिक्स है वो देखते हैं, तो इनके बायोनॉमिक्स में हमें ये देखने को मिलता है कि जो एडल्ट होता है वो ब्राउन कलर का मोथ होता है और उसके जो फोर विंग्स होते हैं उस पर वी शेप स्पेक बनता है, और जो हाइंड विंग होता है उसमें ना ब्लैक कलर का बॉर्डर देखने को मिलता है। इनके जो लार्वे होते हैं वो ग्रीन कलर के होते हैं और इस पे हल्का सा ब्लैक कलर की और ग्रे कलर की ऐसे लाइनिंग्स, पैरेलल लाइनिंग्स देखने को मिलती हैं। Then इनका डैमेजिंग सिम्टम्स देखते हैं, तो जो लार्वा होता है वो सिल्क को फीड करता है। अब हम मेज के बारे में तो पढ़ ही चुके हैं, तो मेज में जो सिल्क होता है वो क्या होता है, जो उसमें फीमेल फ्लावर होता है उसको हम सिल्क बोलते हैं और मेल फ्लावर को टेसल बोलते हैं। तो जब ये सिल्क जो फीमेल फ्लावर है वो जब ड्राई होने लग जाता है तब ये उसके सिल्क पे अटैक करता है और जितने भी ग्रेन्स डेवलप होते हैं उस पर भी अटैक करता है। तो हमें इसके मैनेजमेंट के लिए क्या करना पड़ता है, सिल्क के ड्राइंग स्टेज में कार्बरिल 10D 25 kg per hectare spray कर सकते हैं, कार्ब एरिल का यूज कर सकते हैं और ये इंसेक्टिसाइडल एप्लीकेशन को हम लोग को 15-15 दिन में स्प्रे करते रहना चाहिए। अब नेक्स्ट हमारा फिफ्थ नंबर का मेजर पेस्ट है maize shoot bug. Shoot bug इसका साइंटिफिक नेम है पेरेग्रिनस मेडिस, फैमिली है डेल्फेसिडी और ऑर्डर है हेमिप्टेरा। इसका डिस्ट्रीब्यूशन इंडिया में कहाँ कहाँ देखने को मिलता है? Karnataka, Tamil Nadu, Andhra Pradesh and Madhya Pradesh. Host range mostly जितने भी मेज में अटैक करते हैं इंसेक्ट वो सोरघम में भी करते ही हैं, इसलिए सोरघम, मेज, राइस और मिलेट्स। इसका डैमेजिंग सिम्टम्स देखते हैं। ये जो होता है ये मोस्टली जो इंजुरी होती है ये एडल्ट करता है और जो निम्फ होता है ये क्या करता है, सेल्स आपको सक करता है। जितने भी निम्फ होते हैं वो सेल्स आपको सक करते हैं और जितने भी बोरर्स होते हैं वो डेड हार्ट सिम्टम दिखाते हैं। तो फिर ये क्या करता है, जब ये अटैक करता है तो प्लांट जो होते हैं वो अनहेल्दी दिखने लग जाते हैं, स्टंटेड मतलब कि उनकी ग्रोथ रुक जाती है, छोटे रह जाते हैं, येलो कलर की हो जाती है क्योंकि सारा सेल सेप तो निम्फ ने सब कर लिया। अब जो लीव्स होती है वो जो विदर हो जाती है, टॉप की तरफ से ऐसे नीचे झुकने लग जाती हैं और जो पैनिकल होता है उसका फॉर्मेशन नहीं हो पाता, और अगर सीवियर अटैक करते हैं तो प्लांट मर भी जाता है। इसका एक और मेजर सिम्टम ये है कि इस पे ना जब बग जो होता है वो सूटी मोल्ड बना लेता है और साथ में हनी ड्यू लाइक सब्सटेंस, मीन्स ऐसा एक चिपचिपा सा हनी जैसा सब्सटेंस होता है वो ये सिक्रेट करता है। इसका मैनेजमेंट देखते हैं। इसको हम 500 ml dimethoate का स्प्रे करके 30 EC हम इसको मैनेज कर सकते हैं। मिथाइल डेमेटॉन का भी यूज कर सकते हैं। अब देखते हैं हमारे माइनर पेस्ट। माइनर पेस्ट को हमें सिर्फ इनका साइंटिफिक नेम, फैमिली और ऑर्डर पढ़ना है और थोड़े जो मेजर इनके डैमेजिंग सिम्टम्स हैं वो देखते हैं। तो हमारा फर्स्ट है क्लाइंबिंग कट वॉर्म। इसका साइंटिफिक नेम है माइथिमना सेपरेटा, फैमिली है नॉक्टोडी, ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा और इनका डैमेजिंग सिम्टम में आता है इरेगुलर लीफ फीडिंग, मतलब ये किसी भी पैटर्न में लीफ को फीड कर सकते हैं, लीफ को खा सकते हैं। दूसरा है ash weevil, Myllocerus species, family है कुरकुलानिडी और ऑर्डर है कोलियोप्टेरा और इसके जो लार्वा होते हैं ये सेकेंडरी रूट्स को फीड करते हैं और जो एडल्ट होते हैं वो लीव्स को फीड करते हैं। तीसरा है फटका ग्रास हॉपर, इसका साइंटिफिक नेम है हाइरोग्लाइफस निग्रोरेप्लेटस और फैमिली है एक्रिडिडी, ऑर्डर है ऑर्थोप्टेरा और इसमें भी सेम एश वीविल जैसे ही डैमेज सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट फोर्थ नंबर का है लीफ हॉपर, साइंटिफिक नेम है पायरिला परप्यूसिला, फैमिली है लोफोपिडी, ऑर्डर है हेमिप्टेरा और इसमें डैमेजिंग सिम्टम्स है येलोइंग ऑफ लीव्स और जो सूटी मोल्ड देखने को मिलता है और जो टॉप की ऊपर की लीव्स होती हैं वो ड्राइड अप हो जाती हैं। So this is all about major and minor insect and pest of maize. और हम थोड़ा समराइज कर लेते हैं। तो आज की वीडियो में हमने क्या पढ़ा, जितने भी मेज के इम्पोर्टेंट माइनर और मेजर पेस्ट है उनके बारे में पढ़ा। मेजर पेस्ट को हमने डिटेल से पढ़ा, उसका life cycle, bionomics, distribution and status, host, उसकी डैमेजिंग सिम्टम्स जितने हैं, मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, ये सब पढ़ा। और माइनर पेस्ट का हमने बेसिक बेसिक चीजें पढ़ी कि उनका साइंटिफिक नेम क्या है, फैमिली क्या है, ऑर्डर क्या है, डैमेजिंग सिम्टम क्या है।
अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please do like and share. आगे आपको जिस भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए होगा आप हमें कमेंट करके रिकमेंड कर सकते हैं। Thank you.